नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 26 मार्च शुक्रवार दोपहर सवा तीन बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। शुक्रवार को भारत बंद के चलते रेवाड़ी हिसार, चरखी दादरी, मनेहरू, भिवानी बामला रेलखंड के मध्य रेल सेवाएं प्रभावित हुई। इस दिन गाड़ी संख्या शून्य चार सात आठ दो रेवाड़ी बठिंडा स्पेशल रेल सेवा रद्द कर दी गई। गाड़ी संख्या शून्य चार सात तीन पाँच श्रीगंगानगर बठिंडा स्पेशल रेल सेवा रद्द कर दी गई। इनके अलावा कुछ ट्रेनों का समय बदला गया तो कुछ को आंशिक रद्द किया गया। राजस्थान में भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो भ्रष्टाचारियों पर लगातार प्रहार कर रहा है। एक के बाद एक बड़े अफसरों को दबोचा जा रहा है। एसीबी की ताबड़तोड़ कार्रवाइयों के बीच राज्य के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने एसीबी की तारीफ की है। गहलोत ने कहा है कि एसीबी के कारण भ्रष्ट लोगों में भय का वातावरण बना है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने आज इस संबंध में एक ट्वीट किया है। गहलोत ने ट्वीट में कहा है कि राजस्थान में एसीबी भ्रष्टाचार के विरुद्ध लगातार कार्रवाई कर रही है, जिससे भ्रष्ट लोगों में भय का माहौल है। राजस्थान का फोन टैपिंग मामला एक बार फिर उछलने की संभावना है। इस मामले में केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने दिल्ली में एफआईआर दर्ज करवा दी है। ऐसे में एक बार फिर प्रदेश का सियासी तापमान बढ़ना तय माना जा रहा है। हालांकि अभी तक एफआईआर में क्या लिखा हुआ है, इस बारे में विस्तृत जानकारी नहीं मिल पाई है। इससे पहले भी हाल ही में फोन टैपिंग के आरोपों को लेकर बीजेपी ने राज्य की कांग्रेस सरकार पर जमकर निशाना साधा था। आंवले की छाल के ठेके को लेकर एसीबी टीम पाली की ओर से की गई कार्यवाही देर रात तक चलती रही। इस दौरान एसीबी अधिकारियों की ओर से तहसीलदार के घर पर सर्च कार्यवाही की गई। इसमें कई बैंक अकाउंट, लाखों रुपए, जमीनें और लॉकर की जानकारी मिली है, जिसके बाद में टीम की तलाशी शुरू कर दी गई। देर रात एसीबी की टीम तहसीलदार के घर के दरवाजे को कटर से तोड़कर अंदर गई थी और इसके बाद कार्यवाही शुरू की। राजस्थान लोक सेवा आयोग की ओर से राजस्थान उच्च न्यायालय में विभिन्न रिट याचिकाओं में हुए आदेशों की पालना में प्राध्यापक वाणिज्य स्कूल प्रतियोगी परीक्षा 2018 का नया परिणाम जारी कर दिया। कुल 118 अभ्यर्थियों को मुख्य सूची में तथा अट्ठावन अभ्यर्थियों को आरक्षित सूची में शामिल किया गया है। अभ्यर्थी रोल नंबर, मेरिट क्रमांक और कट ऑफ मार्क्स आयोग की वेबसाइट पर देख सकेंगे। राजस्थान में दूसरे राज्यों और शहर से आने वाले यात्रियों की वजह से कोरोना नहीं फैले, इसके लिए एयरपोर्ट, रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर यात्रियों को गुरुवार से कोरोना जांच की आरटीपीसीआर की नेगेटिव रिपोर्ट दिखाना अनिवार्य कर दिया गया है। सरकार ने चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग को रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पर आने वाले हर यात्री की जांच रिपोर्ट देखने और सैंपलिंग लेने के निर्देश दिए हैं। थानों में जब्त की गई 1500 टन बजरी बारिश में बह गई। पुलिस की कहानी तब पता चली जब खान विभाग कमिश्नरेट के थानों में जब्त तीस हजार टन बजरी की नीलामी 26 मार्च को करने जा रहा है। बजरी खरीदार थानों में बजरी देखने पहुंचे तो पुलिस का राज खुला। खान विभाग ने शहर में अठहत्तर पुलिस थानों और चौकियों में तीस हजार टन बजरी जब्त की थी और इसका सुपुर्दनामा भी बनवाया था।
राजस्थान में विधानसभा के उपचुनाव के लिए आधी तस्वीर साफ हो चुकी है। भारतीय जनता पार्टी ने तीनों सीटों पर अपने प्रत्याशी पहले घोषित करके मनोवैज्ञानिक बढ़त बनाने की कोशिश की है। भारतीय जनता पार्टी के संसदीय बोर्ड की मंजूरी के बाद पार्टी ने तीनों सीटों पर प्रत्याशियों के नाम की आधिकारिक रूप से घोषणा कर दी है। इस लिस्ट में सहाड़ा से रतनलाल जाट को प्रत्याशी बनाया गया है। भीलवाड़ा जिले की सहाड़ा विधानसभा सीट पिछले दिनों कांग्रेस विधायक कैलाश त्रिवेदी के निधन से खाली हुई है। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। तीन कृषि कानून रद्द करने और एमएसपी कानून की मांग को लेकर चार माह से आंदोलन का नेतृत्व कर रहे संयुक्त किसान मोर्चा के आह्वान पर शुक्रवार के भारत बंद का व्यापक असर श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले में भी देखा गया। जिला मुख्यालय से लेकर गांव कस्बे तक बाजार बंद रहे। शहर व गांव की ओर से आने वाले मुख्य मार्गों पर चक्का जाम किया गया। इस दौरान शहर में भी चहल पहल काफी कम रही। पुरानी आबादी उदाराम चौक, अग्रसेन नगर, जवाहर नगर, दुर्गा मंदिर मार्केट, सेतिया कॉलोनी व ब्लॉक एरिया के मुख्य मार्गों के बाजार व दुकानें बंद रहने से लॉकडाउन का आभास हुआ। भारत बंद को व्यापारियों का भी पूरा समर्थन रहा। सुबह से ही बाजार बंद रहे। संयुक्त व्यापार मंडल के आह्वान पर व्यापारी सभा के लिए गोल बाजार पहुंच गए। वहां गांधी चौक पर हुई सभा को माकपा नेता हेतराम बेनीवाल, तरसेम गुप्ता, जगदीश चांदू, नरेश सेतिया, एडवोकेट भूरामल स्वामी, सीटू के बी एस राणा, कृष्ण मिल, विनोद अग्रवाल, गोपी नागपाल और सोनू अनेजा आदि ने संबोधित किया। श्रीगंगानगर विधायक राजकुमार गौड़ ने कहा है कि प्रत्येक नागरिक की समस्या का उचित समाधान होना चाहिए तथा उन्हें समय रहते राहत मिले। इसी भावना को ध्यान में रखते हुए जन सुनवाई कार्यक्रम निर्धारित किए गए हैं। वे शुक्रवार को पंचायत समिति सभागार में जन सुनवाई के दौरान संबोधित कर रहे थे। उन्होंने जन सुनवाई में ग्रामीण क्षेत्र से आए नागरिकों की समस्याओं को एक एक कर सुना और संबंधित अधिकारियों को कार्यवाही के निर्देश दिए। उन्होंने बताया कि राज्य सरकार के निर्देशानुसार द्वितीय व तृतीय गुरुवार को ग्राम पंचायतों में शिविर लगाकर सुनवाई होगी। हनुमानगढ़ टाउन कस्बे में स्थित निजी फाइनेंस कंपनी में करोड़ों रुपयों के सोने की लूट और नकदी लूटने के मामले में पुलिस को एक और बड़ी सफलता मिली है। पुलिस ने आरोपियों को रिमांड पर लेकर तीन करोड़ रुपयों का सोना और एक लाख रुपए से अधिक की नकदी बरामद की है। मीडिया कर्मियों से बातचीत में एसपी प्रीति जैन ने बताया कि टाउन थाना प्रभारी लक्ष्मण सिंह राठौड़ और अन्य अधिकारियों की टीम ने मदनलाल सोनी, पवन जाट, कंपनी के मैनेजर संजय सिंह, सोनू कुम्हार, डिप्टी उर्फ अनमोल मेघवाल और भीमसेन उर्फ भीम मेघवाल और सुभाष जाट को गिरफ्तार किया है। श्रीगंगानगर शहर के पौष कॉलोनी रिद्धि सिद्धि में विद्युत व्यवस्था का भट्टा बैठा हुआ है। सबसे शानदार सुविधाओं के दावे वाले इस कॉलोनी में पिछले कई महीनों के दौरान शायद ही कोई रात ऐसी हो जब विद्युत सप्लाई बंद ना हुई हो। कभी मौसम खराब का बहाना तो कभी लाइनों में तकनीकी खराबी के नाम पर इस कॉलोनी में रात दो बजे के बाद से अगले दिन दोपहर तक विद्युत कट लगाया जा रहा है। इस अघोषित कट से पूरी कॉलोनी में अंधकार सा छा जाता है। गुरुवार आधी रात के बाद से शुक्रवार सुबह तक भी ऐसा ही हुआ। बताया जा रहा है कि रात दो बजे से पहले यहाँ की विद्युत सप्लाई ठप हो गई थी।
जो आज सुबह 11 बजे बहाल हुई। इस दौरान 9 घंटे तक कॉलोनी के लोग लाइट आने का इंतजार करते रहे। श्री गंगानगर सहकारी उपभोक्ता भंडार लिमिटेड की वार्षिक साधारण सभा की बैठक शुक्रवार को पब्लिक पार्क क्षेत्र स्थित भंडार परिसर में हुई। अध्यक्ष शिवदयाल गुप्ता ने अध्यक्षीय उद्बोधन में भंडार की जमा हिस्सा राशि, व्यक्तिगत सदस्यों की हिस्सा पूंजी के बारे में बताया। उन्होंने भंडार की ओर से किए जा रहे कपड़ा अनुभाग, सुपर बाजार, सहकार बाजार, मेडिकल शॉप, महिला सुपर बाजार, रसोई गैस व्यवसाय के वार्षिक लक्ष्य और पूर्ति के बारे में बताया। महाप्रबंधक मुकेश मीणा ने बताया कि बैठक में पिछली आम सभा की कार्यवाही की पुष्टि पर विचार किया गया। वर्ष 2019-20 के अंकेक्षित लेखों के अनुमोदन पर भी चर्चा हुई। वर्ष 2019-20 के स्वीकृत बजट के विरुद्ध अधिक हुए खर्चों की पुष्टि पर विचार किया गया। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के और भी वीडियोस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।